सब्सक्राइब करें चेनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों तो दोस्तों आपकी उंगर 18 साल हो चुके हो और आप एक pen card apply करना चाहते हो तो आप online apply कर सकते हो जहां दोस्तों pen card apply करना बहुत ही easy है 24 गंटे में pen card आपके email पर आ जाएगा और 15 days के बाद आपको अपने घर पर भी by post pen card मील जाएगा तो दोस्तों कैसे apply करना है pen card को उसका सारा process में आपको दिखाने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों Google में type करना है pen card apply UTI जो पहली website है pen card apply UTI ITSL उस पर क्लिक करना है link मेंने description में भी दे दिया है दोस्तों यहां पर आपको नीचे स्क्रोल करना है नीचे option मिलेगा apply for new pen card form 49A इसके उपर आपको क्लिक कर देना है form 49A ओपन हो चुका है दोस्तों अभी यहां पर पहल आप्शन है physical mode तो यहां पर आपको अपने document है physically send करने होगे तो हम डिजिटल मोड वाला option चूज करेंगे डिजिटल मोड में आपको अधार बेज KYC वाला option सिलेक करना है अधार OTP के through हो गये उसके बाद नीचे आना है यहां पर option है status of applicant तो यहां पर और इंडिविजुल आ नहीं करना है ठीक है सब बीट वाले option पर क्लिक करना है यहां पर एक reference number जंडेट होगा इसको आपको note कर लेना है और OTP क्लिक कर देना है अभी details fill up करनी है तो यहां पर पहले personal details में अगर आप unmarried woman हो तो कुमारी सिलेक कर लो अपर आप male हो तो श्री और married woman हो तो SMT वाला option सि fill up करना है उसके बाद first name डाल देना है और middle name डाल देना है सिसे अप सारी details fill up करोगे तो pen card में कैसे name print होकर आएगा और यहां पर name on card वाला option है उस पर show होगा अगर आप कोई दूसरे नाम से जैने जाते हो तो yes पर क्लिक करके name डालो otherwise no पर क्लिक कर दो यहां पर आपना gender select कर यहां पर आपको अपना date of birth हो fill up कर देना है उसके बाद नीचे scroll करना है यहां पर address of communication में आपको कुछ भी details fill up नहीं करनी है और नीचे सीधा आ जाना है अधार number वाले option पर यहां पर आपको अधार number डाल देना है फिर से यहां पर verification के लिए अधार number यहां पर फिर से आपको fill up कर देना होगा ठीक है उसके बाद नीचे यहां पर okay वाले option पर आपको क्लिक करना है जैसे अधार card में name है वैसे ही यहां पर आपको अपना name है वो पुरा fill up कर देना है यहां पर आपको गलती नहीं करनी है दोस्तों ठीक है नेम डालने के पाद नीचे next step वाले option पर क्लि डीटेल्स तो यहां पर आपको कोई भी डीटेल फिलप नहीं करने सारा डेटा है वह आधार बेस्ट होगा जो आपके अधार कार्ड में होगा वैसे अडेंटिप प्रूफ एट्रेस प्रूफ और डेट बर्थ यहां पर आ जाएगा दोस्तों अब यहां पर नेक्स्ट वाले इडी फिलप कर देना है तोस्तों उसके बाद नीचे पैरेंट डीटेल्स में यहां पर अगर आप अपने मदर का नेम डालना चाहते हो तो यस वाले आप्शन पर क्लिक करना है नीचे यहां पर आप नो वाला आप्शन भी सिलेक कर सकते हो अगर फादर का नेम आपको यहा यहां पर आपको फादर नेम ही सिलेक्टेट रहने देना है और नीचे अभी नेक्स टेप वाले आप्शन पर क्लिक करना है दोस्तों जैसे नेक्स करोगे एड्रेस डीटेल्स यहां पर आएगा तो यहां पर एड्रेस डीटेल्स में कोई भी डीटेल्स फिल अप नहीं करन है यह अधर इंकम है हाउस वाइफ है तो यहाँ पर नो इंकम से लिए कर लो और ओके पर क्लिक कर दो नीचे नेक्स टेप वाले ओप्षन पर क्लिक कर दो अभी फिर से अधर डीटेल्स में यहां पर भी आपको कोई भी डेटा फिल अप नहीं करना है दोस्तों सीधा नीचे यहां पर वेरिफिकेशन प्लेस में जहां से आप फॉर्म फिल अप कर दो नीचे नेक्स टेप वाले ओप्षन पर क्लिक करना है डोक्यूमेंट अप्लोड तो यहां पर भी दोस्तों आपको कोई भी डोक्यूमेंट से अप्लोड नहीं करने है सारा अधार बेस ही होगा तो आपको यह भी स्कीप कर देना है पुरा नीचे क्लिक करना है अभी दोस्तों आपका अप्लीकेशन है क्लिक कर दो और अभी मैक्न करना है तो यहाँ पर मोबाइल नमभर या ंदडल न चाहो तो डाल सकते हो otherwise यहाँ पर build ex वाले option पर click कर दो नीचे confirm payment वाले option पर click करना है बहुत सारी details आपको payment की मिल जाएगी यहाँ से कोई एक option आप चूज का सकते हो मैं UPI वाला option चूज कर रहा हूँ नीचे make payment वाले option पर click करना है अभी आम यहाँ पर UPI ID फिलप कर देना है मैं एक payment वाले option पर click करना है आपके UPI पर एक notification आया होगा notification में आपको payment कर दिना है दोस्तों जब भी आपका payment हो जाएगा सिधा यहाँ पर आप redirect हो जाओगे आपको यहाँ पर अपना application number या reference number हो fill up कर देना है जो मैंने आपको बताया पहले reference number आये था उसके बाद application number भी last में आये था उसके बाद आपको यहाँ पर date of birth डाल देना है और capture fill up कर देना है नीचे submit वाले option पर click करना है जैसे आप submit पर click करते हो तो आपका यहाँ पर एक अधार based OTP आएगा अभी यह EKYC हो रहा है दोस्तों तो आपको यहाँ पर OTP fill up कर देना है term and condition को accept करके submit पर click करना है तो अभी यहाँ पर दोस्तों आधार details में यहाँ पर AO code तो get AO details पर जैसे आप click करोगे आपका AO code है हो submit हो जाएगा automatically देखो उपर आ चुका है नीचे अभी update वाले option पर click करना है अभी हमें e-sign करना है अधार बेस तो यहाँ पर अधार नमबर में आपको अपना अधार नमबर है वो पूरा fill up कर देना है नीचे आपको दूसरा option अधार OTP वाला option select करना है नीचे get OTP पर click करना है तो दोस्तों अधार कार्ड में जो register mobile number है उस पर OTP यहाँ पर fill up कर देना है नीचे tick mark कर देना है और submit वाले option पर हमें click कर देना है जैसे आप यहाँ पर click करते हो हमारा application है वो पूरा हो चुका है दोस्तों हमारा जो pen card का पूरा process खतम हो चुका है दोस्तों अभी आपको अपना pen card है उसका status देखना है तो आपको कैसे देखना है यहाँ पर इस वाले portal पर वापस आ जाना है नीचे scroll करना है और यहाँ पर track pen card वाले option पर click to here पर click करना है यहाँ पर आपको अपना application number हो fill up कर देना है जहाँ पर you लिखा है उसके side में application number fill up करने के बाद नीचे आपको अपना date of birth भी पूरा fill up कर देना है यहाँ पर हमें date of birth भी fill up कर देता हूँ और यहाँ पर नीचे अभी capture fill up कर देना है और submit वाले option पर click करना है जैसे आप submit पर click करते हूँ यहाँ पर दोस्तों आपका application number आएगा और आपका details पूरा आएगा यहाँ पर लिखा है your pen card application with आधार paste ekyc received and under verification तो अभी आपका application है और under verification है यहाँ पर आपको status देखते रहना है दोस्तों यहाँ पर आपको last night consignment number भी मिलेगा जैसे आपका pen card अपरू हो जाता है तो उससे आप अपना जो pen card है वो track कर सकते हो बहुत ही easily उसका भी मैंने वीडियो बना कर रखा है description में मिल जाएगा दोस्तों तो दोस्तों इस तरह से आप pen card को online apply कर सकते हो वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो like करे, share करे, subscribe ज़रू करे तो सकते हैं, thank you so much for watching